हेलो फ्रेंट्स विल्गम बैक तो मैं चैनल और आज मैं सोचा था कि एक घर में खराब बॉटल जो पड़ी है उसको कैसे यूज में लाया जाए तो मैंने सोचा आपको दिखा दूँ एक बार तो यह देखिए यह बॉटल पानी की पानी की तेल की बॉटल पड़ी होई थी म मैंने सोचा है इसको हाफ कर लेता हूँ और इसको एज़ा पॉट यूज करता हूँ और इसमें हम मैं सोचा हूँ कि मैं वह प्लांट लगाऊं जो सारे प्लांट में से सबसे ज़्यादा तेजी से ग्रो करते हैं बहुत अच्छे फ्लावर्स देते हैं यह विंड समर्स के यह प्लांट्स हैं ग्रास टाइप प्लांट होते हैं तो यह तो हो गया अपना पॉट्यूला का मिक्स कर लिया है मेरे घर में काफी सारे हो गए थे तो मैंने सुचा दिखाता चलूँ आपको पॉट्यूला का इसकी आप यहां से डंडियां तोड़के मिट्टी में डाल दें जिए बहुत जल्दी से ग्रोथ करने लग जाते हैं यह और यह देखें यह सुन्दर पर्सलेन बोलता हैं इसको पर्सलेन बोलता हैं इसमें यलो कलर के फ्लार्स आते हैं जैसे कि यह एक एक कली देखिये ये ये देखिए इस तरह के फूल आते हैं इसमें प्यारे-प्यारे से येलो कलर के और ये भी औरेंज कलर का पॉट्यूला का है इसमें पिंग कलर का भी पॉट्यूला का है इनकी कलियां है अभी ये पिंग कलर का है ये तो चलिए लगाते हैं इसको मैंने इसको काटा और मिट्टी डाल लिया मैंने इसके अंदर काफी ज्यादा सॉफ्ट मिट्टी है ज्यादा मौश्चर भी निया भी थोड़ा पानी डालूँ हमाँ चलिए फिर लगाते हैं चलिए शुरू करते हैं आपको क्या करना है बस इसक से च्छेद बनाने पूरे इसमें और इन्हें में डाल देना है इन सब को इस तरह से इस तरह से बहुत इजी प्रोसेस होता है इसको लगाने का और बहुत सुन्दर दिखते हैं यह घर में प्लाइंट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् आप इसको डाइक सणलाइट में अगर रखेंगे तो इसकी फ्लावरिंग बहुत बढ़ी हैं तरीकेसे होती he पूरा गमला भर जाता है फूलो से हैं इसमें कई सारे कलर्स आते हैं वाइट आता है यहलो आता है पिंक आता है रेड आता है और काफी तरीका यह इस तरह से लगाते जाए चोटी चोटी बॉटले होती है घर में आप उनमें भी यूज़ कर सकते हैं उसमें उसको बॉटल को काट के हैंगिंग बॉटल बना सकते हैं उसको आप कि इस तरह से लग जाएगा सारा और फिर इसको ऐसे मिट्टी से ढख देना है ऐसे ढख देना है और फिर इसके बाद यह बहुत जादा सूखे मिट्टी है यह तो मैं इसमें थोड़ा पानी डाल दूँगा आज थोड़ा मौसम भी ठीक है तो मैंने सोचा कि चलो लगा देता है जल्दी पपड़ लेगा घर में ऐसी काफी सारी तरीके की चीज पड़ी रहती है जिसको हमें पता नहीं होता है कि वह यूज में आ सकती हैं लेकिन जब वह यूज में आ जाती है इस तरह से तो वह काफी सुन्दर लगती है शोभा बढ़ जाती है उन सब चीज होती है तो आज के लिए इतना ही था मिलता है नेक्स्ट फीडियो में यह देखिए एरेका पाम मेरे कितने बढ़िया हो रखे हैं अभी सिर्फ एक ही लाया था मैं यह सेंटी रुपीज का आज यह चार चार हो गया है पांच हो गया है और इसमें भी देखें यह देखिए बढ़िया हो गया एकदाँ चलिए फिर आज के लिए इतने ही मिलते हैं अगले वीडियो में थैंक यो वेरी मच शेर एंड सब्सक्राइब माइ चैनल